हेलो बच्चु वेल्कम बैक टू अवर चैनल डॉमी डग्टिट्स आज हम सीखेंगे मात्राएं और सिले के आहा तक जो हमने सुवर सीखेते उनी से मात्राएं बनती हैं तो आज हम मात्राएं सीखेंगे तो आप भी ध्यान से सीखिएगा और पढ़िएगा आ से आम जो हम पढ़ते हैं यह वह स्वर है और इसकी मात्रा यह वाली होती है जिसे हम आ का डंडा भी कहते हैं तो यह हो गई आ की मात्रा अब जैसे हम इसको सीखते हैं द ल यह बना द ल लेकिन हम इसमें एकी मात्रा लगा देंगे तो यह बन जाता है दा गया और अगला है ई कि इसमें दीरे से अँब आज आती है छोटी इसलिए इसको हम बोलते हैं तो इसकी मात्रा यह वाली होती है छोटी E की मात्रा इसमें धीरे से अब आ जाती है इक की जैसे हमने लिखा न ये बना दन दना दन लेकिन हम इसमें छोटी E की मात्रा लगा देंगे तो ये बन जाएगा दिन अब ये है बड़ी E की मात्रा इसमें जोर से अवाज आती है E की तो ये इसकी मात्रा है बड़ी E की मात्रा जैसे तर अब जैसे हमने इसमें बड़ी E की मात्रा लगाई ये बन गया तीर अब अगला है U और ये है कू की मात्रा इसमें धीरे से अवाज आती है U की जैसे सण नौ साना सन लेकिन अब हम इसमें लगा देंगे छोटे उ की मात्रा तो ये बन जाएगा सुन। अब अगला स्वर है U बड़ा उ जी से हम कहते हैं U से उन हो अब इसकी मात्रा ये वाली होती है जिसमें सोर से आवा जाती है U की जैसे प फ ल फ ल फल लेकिन इसमें हम जब बड़े उ की मात्रा लगा देंगे तो ये बन जाता है फूल अगला है रिशी रिशी जो हम पढ़ते थे वह स्वर है ये इसमें जो सांड आती है जो आवाज आती है वह री की आती है री जैसे वक्ष वक्ष अब हम इसमें री की मात्रा लगा देंगे तो ये बन जाएगा व्रक्ष ए ए ये है एकी मात्रा जिसमें दीरे से एकी आवाज आती है तो हम इस मात्रा को इस तरहीं से लगाते हैं जैसे सब अब इसमें हमने छोटे एकी मात्रा लगाई तो ये बन जाता है सेब अब अगली मात्रा है आ की मात्रा का इसमें जोर से की अवाज आती है जैसे ए में की आरी थी तो इसके की आवाज आती है और यह इसकी मात्रा है जैसे i go the bell बन गया और इसमें में जैसे ही की मात्रा लगाई तो ये बैल बन गया तो ये बन गया बैल अगली मात्रा है ओ की मात्रा इसे हम छोटा ओ भी कहते हैं और इसमें दीरे से ओ की आवाज आती है और इसकी मात्रा ये वाली होती है तो ये हो गया छोटे ओ की मात्रा जैसे म र मर अब यह मर है लेकिन इसमें हमने ओ की मात्रा लगाई तो यह बन गया मोर अब अगली मात्रा है बड़े ओ की इसमें जोर से अवाज आती है ओ और यह है ओ की मात्रा इस तरीके से हम इस मात्रा को लगाते हैं जैसे दर लेकिन हम इसके अंदर बड़े ओ की मात्रा लगा देंगे तो यह बन जाता है तो यह बन गयाता है दॉली अगला है अंकी मात्रा इसमें अंकीआवास आती है जीसे हम अंकीः विंदू भी कहाते हैं और इस मात्रा को इस तरीके से लगाया जाता है जैसे ह, स, हस, यह भी हस बना है, अब जैसे ही हम इसके उपर अंग की मात्रा लगाएंगे तो यह बन जाता है, हंस. अगली मात्रा है अह, इसकी मात्रा के पीछे विसर्ग लगाते हैं इन दो डाट्स को कहते हैं दो बिंदो को कहते हैं विसर्ग और यही अह की मात्रा होती Bennett इसमें अह का स्वर आता है जैसे अ त और विसर्ग तो ये बन गया अतहा अतहा मतलब इस लिए तो चलिए एक बार फिर से पढ़ते हैं और आप भी मेरे साथ ये इसको समझिए आ ये आ की मात्रा जैसे द पे आ की मात्रा लगाई तो ये दाल बन चुका है ये ये है ए की मात्रा चोटी की मात्रा द न दन लेकिन इस पे ए की मात्रा हम लगा देंगे चोटी की मात्रा तो ये बन जाएगा दिन ए, यह है E की मातरा, बड़ी की मातरा जैसे तर, ता पे बड़ी तीर, तीर उ, उ की मातरा, छोटे उ की मातरा स न सन, लेकिन हमने इस पर छोटे उ की मातर लगाई तो ये बन गया सुन उ बड़ा उ की मात्रा फ लफल हमने इस पर बड़े उ की मात्रा लगाई तो यह बन गया फूल रिशी यह है री की मात्रा जैसे वक्ष बना लेकिन हमने जैसी री की मात्रा लगाई तो यह बन गया व्रिक्ष ए यह है ए की मात्रा, छोटे ए की मात्रा सब हमने इस पर ए की मात्रा लगाई तो यह बन गया सेब ए यह ए की मात्रा बल हमने इस पर ए की मात्रा लगाई तो यह बन गया बैल ओ और यह चोटे ओ की मातरा जैसे म are मर किन हमने इस पर ओ की मातर लगाइं तो यह बन गया मोर मोर और बीट कि मातरा जैसे डड़ अब इस पर हमने ऑ की मातर लगा दी यह बन गया दौड दौड अंग यह अंग की मात्रा जैसे ह सहस अब ह पर बिंदू लगाई हमने आखें अंग की मात्रा तो हंस अह और यह है अह की मात्रा और इसमें अ त और त पर विशर्ग लगाई तो यह बन गया अतह अतह मतलब इसलिए तो मैंने पिछली वीडियोस में बिना मत्रा के शब सिखाए थे आप सब उन वीडियोस को भी देख सकते हैं उन वीडियोस का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ढाल लेगी थेंक यू बच्चो मिलते हैं अगली वीडियो में जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन दबाईए लाइक और शेयर कीजिए बाई बाई बच्चो